सो गाइस, जैसे ही मैंने अपने फेसबुक को ओपन किया तो देखा कि मेरा फेसबुक अकाउंट हैक हो चुका है, लेकिन यहाँ पर मैंने फाइनली इसे रिकवर कर लिया है। तो आप लोग भी अपने फेसबुक अकाउंट को आसानी से रिकवर कर सकते हैं। अगर आपका फेसबुक अकाउंट हाल में ही हैक हुआ है, जैसे कि 24 घंटे या फिर 48 घंटे हुए हैं, तो आप अपने फेसबुक को 100% रिकवर कर सकते हैं। यहाँ पर कौन सी ऐसी चीज़ें हैं जिनको फॉलो करना चाहिए, क्योंकि बहुत सारे लोगों का अकाउंट हैक हो जाता है तो जो चीज़ें उनको पता नहीं होती हैं तो वो फॉलो नहीं कर पाते हैं। आज की इस वीडियो को अगर आप पूरा देख लेते हैं तो आपका अगर फेसबुक अकाउंट हैक हो चुका है तो आप उसको वापस ला सकते हैं 101%, क्योंकि यहाँ पर मैंने अपने अकाउंट को वापस लाया है तो आप लोग भी अपने अकाउंट को वापस ला सकते हैं। सबसे पहला आपको गलती जो नहीं करनी है, आपको किसी भी व्यक्ति को अपना आईडी पासवर्ड नहीं देना है। कई सारे लोग ऐसा होते हैं कि मांगते हैं आईडी पासवर्ड कि हमें दो, हम अपना आपका अकाउंट को 100% रिकवर करा देंगे। ऐसा आपको गलती नहीं करना है। दूसरी चीज़, कई बार लोगों के साथ होता क्या है कि वो अपने फ़ोन को चोरी करवा देते हैं। सॉरी, जैसे कि उनका फ़ोन बाई चांस चोरी हो गया है तो हम उनके फ़ोन में जो उनका फेसबुक अकाउंट है वो लॉगिन होता है, लेकिन वो दूसरे फ़ोन में लॉगिन करने के लिए ट्राई करते हैं तो उनका लॉगिन नहीं हो पाता है। अगर इस तरह की दिक्कत है तो आपको किसी भी कंडीशन में अपना आईडी पासवर्ड किसी थर्ड पार्टी व्यक्ति को नहीं देना है या तीसरे पर्सन को नहीं देना है। तो यहाँ पर आपको करना क्या है, सबसे पहले अभी देखिए, मान लीजिए ये मेरा फेसबुक अकाउंट है जो हैक हो चुका है। अभी यहाँ पर हमें करना क्या है, सबसे पहले देखिए आपके पास होता क्या है, वो फ़ोन होता है जिसमें आपका फेसबुक अकाउंट पहले से लॉगिन था। तो वो वहाँ पर आप जब इसको लॉगिन करने के लिए जाएंगे, सारे चीज़ ट्राई करेंगे, लेकिन फिर भी वो आपके में लॉगिन नहीं होगा। तो इसके लिए क्या बताते हैं, आइए जानते हैं। सबसे पहले आप लोगों को करना क्या है, आपने किसी भी ब्राउज़र को ओपन कर लेना है जो भी आप इस्तेमाल करते हैं। हो सकता है आप क्रोम का इस्तेमाल कर रहे हों या फिर गूगल का यूज कर रहे हों। आप ओपन करिएगा और यहाँ पर लिखिएगा फेसबुक। जैसे आप लिखेंगे फेसबुक सपोर्ट टीम, और यहाँ पर लिखने के बाद आप देख पाएंगे कि यहाँ पर आपको इस तरीके का पेज देखने के लिए मिलेगा। सबसे पहला आपको मिलेगा हेल्प सेंटर फेसबुक, दूसरा मिलेगा help centre recover your Facebook account. तो आपको इस पर क्लिक कर देना है। जैसे आप रिकवर योर फेसबुक अकाउंट पे क्लिक करेंगे तो आप देख पाएंगे कि यहाँ पर आपको इस तरीके का पेज दिखाई देगा। यहाँ पर आपको और देखे के ऊपर क्लिक करना है और यहाँ पर देखिए बहुत सारे ऑप्शन आपको दिखाई देंगे, ठीक है। और यहाँ पर आपको करना क्या है, यहाँ पर देखिए सारी चीज़ें आपको देखने के लिए मिल जाती हैं। और यहाँ पर आप आएंगे तो देख, देख पाएंगे कि यहाँ पर आगे हमें हमें दिक्कत क्या है। आप यह पता लगाना चाहते हैं कि आपका अकाउंट बंद कर दिया गया है, लेकिन नहीं, हमें यहाँ पर करना क्या है, आप अपना पासवर्ड भूल चुके हैं, आप ऐसी चीज़ भेज दे है जिसमें मान लीजिए आप यहाँ पर करना क्या है। देखिए सारे लोग करते क्या है, हैक फेसबुक अकाउंट यहाँ पर अभी हेल्प सेंटर से उनका काम नहीं चल पा रहा है, तो यहाँ पर आपको सर्च बार दिखाई देता है। सर्च बार पे क्लिक करिए और यहाँ पर लिखिए हैक।
अकाउंट। जैसे आप लिखेंगे हैक अकाउंट तो यहाँ पर आपको एक टॉप में ऑप्शन मिल जाएगा जिसमें लिखा गया, लिखा हुआ है सबसे पहले हैक किए गए और फेस फेक अकाउंट, यहाँ पर आपको दिखाई देगा। और यहाँ पर आपको और भी चीज़ें दिखाई देंगी, ठीक है। और यहाँ पर आपको पहले वाले ऑप्शन के ऊपर क्लिक कर देना है। जैसे आप पहले वाले ऑप्शन पर क्लिक करेंगे तो थोड़ा सा नीचे आएंगे, यहाँ पर आपको सारी चीज़ें बता दी जाएंगी, ठीक है। अभी मेरे में फ़िलहाल हिंदी चालू है और यहाँ पर मैंने जो चीज़ों को फॉलो किया है वो चीज़ें आपको बता रहा हूँ, ठीक है। और जैसे यहाँ पर आप आएंगे तो यहाँ पर देखिए, यहाँ पर आपको सबसे पहले अभी यहाँ पर ये वर्क नहीं कर पा रहा है तो मैं यहाँ पर आप दूसरी साइड पर ले चलता हूँ आप लोगों को और वहाँ पर आपको दिखाता हूँ, क्योंकि मेरा ये थोड़ा सा इसमें ज़्यादा दिक्कत चल रही है और इसमें हिंदी में आ रहा है, समझ में नहीं आ पा रहा है। तो हम यहाँ पर गूगल का ओपन यूज करेंगे और यहाँ पर लिखेंगे Facebook account, sorry Facebook account hack. जैसे आप लिखेंगे फेसबुक अकाउंट हैक तो पहला वाला ऑप्शन आपको दिखाई देगा, इसके ऊपर क्लिक करेंगे, या फिर आप हेल्प सेंटर भी लिख सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं, ठीक है। और यहाँ पर देखिए रिकवर योर अकाउंट मिलेगा तो आपको इसके ऊपर क्लिक करना है, गेट स्टार्टेड पे क्लिक करना है। और जैसे आप गेट स्टार्टेड पे क्लिक करेंगे यहाँ पर आपको देखिए सबसे पहले लॉगिन करने के लिए बोलेगा और यहाँ से आप लोग अपने फेसबुक अकाउंट को लॉगिन करने की ट्राई करिए। अभी मान लीजिए यहाँ पर हम अपना एक अकाउंट लॉगिन करते हैं जिसमें मान लीजिए कोई सा भी एक अकाउंट हो सकता है। फॉर एग्जांपल यहाँ पर हम ले लेते हैं, इस अकाउंट को ले लेते हैं और यहाँ पर एक कोई सा भी अकाउंट का नंबर ले सकते हैं, जैसे nine three one five two nine. और यहाँ पर पासवर्ड हम भूल चुके हैं तो पासवर्ड भूल जाए पर क्लिक करेंगे और यहाँ पर आपको अपना मोबाइल नंबर डालना होगा, जो भी आप मोबाइल नंबर यूज करते हैं। फॉर एग्जांपल के लिए यहाँ पर हम डालें nine three one five two nine three five one eight, ठीक है। और यहाँ पर सर्च पे क्लिक करेंगे, जैसे सर्च करेंगे तो यहाँ पर आपको जो आपकी प्रोफाइल है वो आपको दिखाई देगी। और यहाँ पर देखिए अगर आपकी प्रोफाइल एक बार काउंट हो जाती है कि हाँ ये आपकी प्रोफाइल है, हाँ ये मेरी प्रोफाइल है, तो यहाँ पर बेशक उसने पासवर्ड चेंज कर दिया हो, देखिए किसी और अन्य तरीके से आजमाए, जैसे उसने पासवर्ड चेंज कर दिया कोई बात नहीं, लेकिन यहाँ यह मेरा अकाउंट नहीं है। लेकिन लॉगिन पे क्लिक करेंगे आपको यहाँ पर ये बोलेगा आपको पासवर्ड चेंज करने के लिए, तो यहाँ पर आप अपना पासवर्ड चेंज कर देंगे। मैंने इसका यहाँ पर किसी भी अकाउंट से पासवर्ड चेंज नहीं हुआ है तो यहाँ पर हमें ये पासवर्ड डालने के लिए ही बोल रहा है। अगर पासवर्ड चेंज हुआ होता तो यहाँ पर बोल देता कि आप अपना पासवर्ड दोबारा से चेंज करें। तो इस बीच का ध्यान रखिएगा और यहाँ पर आप अपने उसी डिवाइस से करिएगा जिस डिवाइस पर दिक्कत हुई है। अगर ऐसा करते हैं तो आपका अकाउंट हैक होने से बच सकता है और आपका अकाउंट जो हैक हुआ है वो वापस आ सकता है। और यहाँ पर एक बार दो, एक दूसरे दो बार आप फेसबुक से ट्राई करिए और यहाँ पर आप भी एक बार हेल्प सेंटर के अंदर आके यहाँ पर आपको देखिए रिपोर्ट है प्रॉब्लम दिखाई देगा। रिपोर्ट है प्रॉब्लम पर क्लिक करके आप लोग यहाँ पर यहाँ से भी एक इंक्लूड कर देंगे और यहाँ से भी एक अपना दे देंगे कि आपके आखिरकार आपको दिक्कत क्या आ रही है, ठीक है। और यहाँ पर अगर नहीं दिक्कत वो ठीक होती तो आप लोग यहाँ पर करेंगे क्या, आप लोग फेसबुक को मेल करते रहेंगे, ठीक है। मेल करने का भी तरीका है, यहाँ पर फेसबुक की मेल आईडी है जो आपको हमारे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी, वहाँ से आप फेसबुक मेल कर सकते हैं। और यहाँ पर जो आपका अकाउंट है वो अगर चौबीस सैंतालीस घंटे में रिकवर हुआ है तो यहाँ हैक हुआ है तो यो यहाँ से जो सेटिंग मैंने बताई है उससे आपका अकाउंट वापस आ जाएगा और यहीं से आपका अकाउंट होगा। और सोचेंगे अगर आप किसी थर्ड पार्टी को पासवर्ड दे देंगे तो वहाँ पर नहीं हो पाएगा। आप पुराने पासवर्ड को डाल के ट्राई करिए, आपका अकाउंट हंड्रेड परसेंट रिकवर हो जाएगा। वीडियो अच्छी लगती है तो वीडियो को लाइक करिएगा, चैनल पर पहली बार है सब्सक्राइब कर लीजिएगा।